अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं एक किलो की Chicken ki Biryani. तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए, वैसे ये बॉम्बे बिरयानी है तो मुंबई की है, आलू तो पड़ते ही हैं, तो इसकी छील निकाल ली मैंने, मोटे-मोटे पीस कर लिया, थोड़ी देर पानी में रखा था और अब नितार कर इन आलूओं में नमक डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए। साइड पर एक कढ़ाई के अंदर चूल्हा चालू करने के बाद तेल डाल दीजिए और ये जो आलू आपने रखे हैं जिस पे, अ, नमक डाल के रखे थे ये सारे डाल दीजिए और इन्हें मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है, बार-बार चलाते रहिएगा जब तक ये जो इनके ऊपर है ना एक अच्छी गोल्डन, लाइट गोल्डन ब्राउन की लेयर ना आ जाए। नहीं आलू गलेंगे नहीं, कोई बात नहीं, मतलब समझिए ना बाय this time 80% तक गल जाएंगे और बाकी के जो है हमारी बिरयानी के अंदर गल जाएंगे। तो इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिएगा। अगर आप आलू पसंद नहीं करते तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तेल के अंदर मैं यहाँ 5 मीडियम साइज़ की प्याज डाल रही हूँ, आप 4 प्याज भी डाल सकते हैं। इसे बार-बार चलाते हुए फास्ट आंच पर लाइट गोल्डन ब्राउन होए तक इन्हें फ्राई कर लीजिए। बार-बार चलाते रहिएगा। हाँ, यहाँ पर मैंने 4 मीडियम साइज़ के टमाटरों को बारीक काट कर रखा है साइड पर। अच्छा, जैसे ही लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो मैं यहाँ पर ना चूल्हा स्लो कर देती हूँ और थोड़ी सी प्याज है ना नितार कर साइड पर रख देती हूँ, क्योंकि मुझे ऊपर बिरयानी के डालनी है ना बिरिस्ता, तो मैं थोड़ी निकाल लेती हूँ। आपने देखा, अब यहाँ ये प्याज तो लाल हो चुकी है, यहाँ पर वो जो टमाटर है वो सारे डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। और ये है 4 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए और इसे चूल्हा फास्ट आंच करके बार-बार चलाते रहिए और भून लीजिए। ये देखिए प्याज मैंने साइड पर रखी है, इसे हल्का सा हाथों की मदद से थोड़ा सा स्प्रेड आउट कर दीजिएगा। अब इसे तब तक भूनिए जब तक टमाटर है ना नम नहीं हो जाते और तेल नहीं छूट जाता। उसने में क्या होगा, टमाटर भी थोड़े नम हो जाएंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट भी भुना जाएगा। अब ये है बॉम्बे बिरयानी शान की, आप किसी की भी ले सकते हैं बॉम्बे बिरयानी या कोई भी, अ, मसाला ले सकते हैं, रेडीमेड मसाला, और इसे डाल दीजिए। और चूल्हा फास्ट आंच पर रखी हूँ मैंने और इसे बार-बार चलाते हुए आधे मिनट के लिए मसाला फ्राई कर लीजिए। जब आधा मिनट हो जाता है तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 1 कप दही। दही भी डालकर बहुत अच्छे से चला लीजिए और इसे फास्ट आंच पर 2-4 मिनट के लिए भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता।
बहुत अच्छे से दही भून जाए और तेल छूटने लगे तो यहाँ पर मैंने चिकन ना तकरीबन एक किलो 200 ग्राम ली है, धोई हुई है, चर्बी निकाली हुई है और मीडियम पीस किए हुए हैं। अच्छा, आप चाहें तो एक किलो तक की चिकन ले सकते हैं। अब इसे चूल्हा आप चाहें तो फास्ट आंच पर रखें या मीडियम आंच पर रखें और बार बार चलाते हुए चिकन को मसाले के साथ 10 मिनट तक भून लीजिए। अब जब अच्छी भून जाए चिकन तो यहाँ पर हम पानी डाल देंगे। अभी पानी डालने का पूरा टोटली आपके ऊपर है, आपको ज़्यादा मसाला नहीं चाहिए तो थ्री फोर्थ कप या वन कप जितना पानी डालिए, बट मैंने सवा कप के जितना पानी डाला है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और इसे चला लीजिए, इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके इसे 10-11 मिनट तक पकने दीजिए। ये तकरीबन साढ़े सात सौ ग्राम चावल है, बासमती थे, मैंने आधे घंटे पहले भिगाने रख दिया था और फिर साइड पर आधे घंटे के बाद पानी के अंदर मैंने सारे गरम मसाले डाले और थोड़ा सा तेल भी डाला, थोड़ा सा कोतमीर यानी कि हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा नींबू का रस, ये सब डालकर बहुत अच्छे से बॉईल कर लिए। चावल तकरीबन 95% गल गए तो मैंने इन्हें नितार कर इस तरीके से साइड पर रख दिया। चलिए तकरीबन 10-11 मिनट हो चुके हैं और चिकन ऑलमोस्ट हो चुकी है क्योंकि मेरी मीडियम पीसेस थे। अब यहाँ आप चाहें तो पानी सुखा सकते हैं अगर आपको ज़्यादा ड्राई चाहिए तो, सूखी हुई बिरयानी चाहिए तो, बट मुझे परफेक्ट लग रही है तो मैं ये चिकन की ग्रेवी को डाल देती हूँ जिस बर्तन में मुझे इसे सेट करना है बिरयानी को। अच्छा, चारों ओर ये जो आलू हमने फ्राई किए थे वो भी डाल दीजिए। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर उसके ऊपर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी बेशक डाल सकते हैं, मैं नहीं डालती हूँ हरी मिर्चियाँ। अब ये जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारे जो चावल बॉईल करे हुए ये सारे डाल दीजिए और फैला दीजिए ऐसे। थ्री फोर्थ कप जितना दूध चारों ओर चावल के ऊपर फैला दीजिए। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। थोड़ा सा बिरिस्ता जो हमने साइड पर रखा था ये मैं स्प्रिंकल कर देती हूँ सारा इसके ऊपर। अच्छा, आप चाहें तो पुदीना भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। थोड़ा सा फूड कलर मैंने पानी के अंदर घोल बनाकर डाल दिया और अब यहाँ दो तीन टेबलस्पून जितना असली घी डाल दीजिए चारों ओर, चारों ओर अच्छे से फैला दीजिए और अब इसका ढक्कन ढक दीजिए। नीचे मैं है ना गरम करा हुआ तवा रख देती हूँ, अच्छा गरम है, और इसके ऊपर ये हमारी पतीली रख दीजिए यानी कि, और चूल्हा स्लो आंच पर चालू कर दीजिए, ढक्कन ढक दीजिए और कुछ वज़न रख दीजिए और इसे दम पर रहने दीजिए तकरीबन 20-22 मिनट तक, क्योंकि मैंने नीचे तवा रखा है। जब 20-22 मिनट हो जाए तो इस तरीके से भाप फूटेगी, माशाल्लाह चावल हो जाएंगे। आप चावल चेक कर लीजिएगा। और नीचे मैंने चेक किया कि बिल्कुल भी वाटरी नहीं लग रहा है, तो मैं इसे चूल्हा बंद कर देती हूँ और ढक कर इसे तकरीबन 10 मिनट ऐसे ही रहने देती हूँ ढका हुआ। जब 10 मिनट हो जाए तो हमारी बिरयानी को मैं निकाल लेती हूँ। गर्मा गर्म ये रेडी हो गया हमारी chicken biryani बम्बई, यानी कि मुंबई स्टाइल chicken dum biryani, वो भी पैकेट की। क्विक है, मज़ेदार है, झटपट भी बनती है। अच्छा, हल्की सी है ना मैं उसके साथ रखती हूँ। मुझे थोड़ा मसाले वाली बहुत पसंद आती है। अगर आपको मसाले वाली ज़्यादा पसंद नहीं आती है तो आप ज़्यादा और सुखा लीजिएगा, मतलब 20-22 मिनट से ज़्यादा रख दीजिएगा, 2-5 मिनट और ज़्यादा रख दीजिएगा। या फिर आपने जो स्टार्ट में हम जो Chicken के लिए पानी डालते हैं तो आप आधा पौना कप ही डालिएगा। तो ये देखिए बढ़िया सी मेरी मैंने निकाल ली है सर्विंग डिश के अंदर। थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल देती हूँ, थोड़ा सा बिरिस्ता भी मैंने स्प्रिंकल किया है और मैं इसे कचुम्बर के साथ सर्व कर रही हूँ। माशाल्लाह बहुत ही लजीज बिरयानी बनी है। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी बिरयानीज माशाल्लाह एक पूरी सीरीज शुरू की है बिरयानी की, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, पूरा प्लेलिस्ट है, आप वहाँ डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार बिरयानी आज की। अगर आप ये बिरयानी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।